है गाइस कैसे हैं आप लोग आई होब कि आप लोग काफी अच्छे हैं मैं आपका स्वागत करता हूँ कॉमर्सी पार्ट शाला में और जैसा कि आप अपने स्क्रीन पर देख पा रहे हैं मैं आपको बताने वाला हूँ कोई भी तरह की वीडियो आप से मिस्स नहीं हो पाई कि जब भी मैं किसी वीडियो को दालूंगा तो ठीक आपको पहले इकन को दबा दे उसके बाद मैं बोलना चाहूंगा कि आप चाहें तो हमारे चैनल का मेंबर्शिप का प्लान ले सकते हैं जो कि आपको इस जॉइन वाल आपको पेमेंट करना और फिर इस वाट्साप अले पटन के उपर क्लिक करके हमारे ग्रूप को जॉइन कर लेना है यहां पर बेनेफिट्स आपको क्या क्या मिलेंगी आपको फ्री सॉर्वल असाइंमेंट्स मिल जाएंगे फ्री आफ कॉस्ट आपको बहुत ही लो कॉस्ट पर इस तरीके से 40% डिसकाउंट्स पर आपको नोट्स मिल जाएंगे अगर आप लेना चाहते हैं तो हलाकि वीडियो और नोट्स के मादियम से फ्री आफको फॉस्ट पर अवश्रक्ता नहीं पड़ेगी साथी साथ अगर आप वाट्साप सपोर्ट लेना चाहते हैं जो कि करने के बाद आप बूलिए कि सर मैंने अभी तक मेंबर्शिप नहीं लिया पर मैं डिरेक्ली आपके साथ जोड़ना चाहता हूं तो वहां पर सिर्फ आपको 100 रुपीज पे करने पड़ेंगे आपको यहां पर 119 रुपीज पे आपको नहीं करने पड़ेंगा उससे आपक हमारा playlist बना हुआ इगनू become new बोल करके तो playlist पर आपको जाना है जाने के बाद आपको इगनू become new के उपर क्लिक करना है आपको 1st year, 2nd year, 3rd year की सारी की सारी playlist मिल जाएंगी जिसके अंदर धेरो वेडियों से जिनको देख करके पढ़कर के आप examination में अच्छे marks लाप आओगे अब चलते हैं हमारे topic के ओपर जो की है Requisites of a Valid Meeting, एक meeting को valid की आप बोलेंगे या एक meeting को valid बनाने के लिए किन-किन चीजों की आवशकता पड़ती है, सबसे पहले हम उसके बारे में बात कर लेते हैं तो अभी हम बात करने वाले है Requisites of a Valid Meeting के बारे में जो चलिए फिर देखते हैं So in the preceding two sections, you learned, अच्छे सो गोली मारो, हम लोगोंने कुछ नहीं पड़ा, you will study about these now in any organization, इसको इसके बाद से कर पहें, ठीक है Now, in any organization, meetings are held to discuss, transact important matters related to the objectives of the organization तो जो भी उतेश यह होता है organization का उसको ध्यान में रखते हुए, जो है meetings conduct कराई जाती है organization के द्वारा different times पे, ताकि एक तरीके तह जो objective है, उनको पूरा किया जा सके और उसी के लिए वो जो है meetings करवाते है So, over the years, certain essential requirements of a valid meeting have been evolved so as to give legal backing and respectability to the decisions taking in the meetings तो over the years, जैसे ऐसे समय बीता है, समय के साथ साथ लोगों ने एक तरीके से इसको बहुत ही अच्छे तौर पे लिया है और इसको एक तरीके से valid बनाने के लिए यहां पर कुछ कुछ चीजें एक तरीके से evolve होई है, जिनका इस्तमाल किया जाता है as a legal backing आगे जाकर कि अगर कोई legal पच्टे में अगर आप हसते हो तो इस meetings का सहरा आप ले सकते हो, जिसमें आप बोल सकते हो सबसे पहला पॉइंट है, सबसे पहला पॉइंट है, the meeting must be convened properly by the persons और अथोरिटी डियुली ऑथोराइज टू तो सबसे पहला पॉइंट है, सबसे पहला पॉइंट है, the meeting must be convened properly by the person और अथोरिटी डियुली ऑथोराइज टू सबसे पहला पॉइंट है, दूसरा पॉइंट है, a proper notice should be sent as per by laws to all the persons who are entitled to attend the meeting or to vote at the meeting, otherwise the proceedings of the meeting will be invalid. मेरे पास भी को जिसन पहले mail आया था, जब भी देखो, जो भी मैं किसी share को खरीदता हूँ, और उस share की जो AGM होने वाली होती है, annual general meeting होती है, फिर कोई ACV meeting होती है, नहीं तो आपका जो meeting है, वो एक तरीके से invalid हो जाएगा, सही उसको नहीं माना जाएगा. तो दूसरी बात जो आपको यह करनी है, वो यह है कि आपको notice भेजना है, सभी को अपने bylaws का एक तरीके से इस्तमाल करते हुए, जो भी bylaws कहते हैं, उसके हिसाब से आपको जो है, सारे कामों को करना है. पब्लिक मीटिंग्स, पब्लिक मीटिंग्स are convened through advertisements in newspaper, जो पब्लिक मीटिंग्स होती हैं, वो एक तरीके से advertisement की जाती हैं, उसकी newspapers में ताकि लोगों को पता चल जाए, क्योंकि पब्लिक मीटिंग्स है, सारे लोगों को यहाँ पर हिस्सा लेना है, तो newspapers में इसका ad डाल दिय जाता है, posters के मार्दियम से या फिर, or by notice displayed in a prominent place, किसी prominent place पर कोई notice चिपका दिया गया, right, individual notices in such cases is neither necessary nor possible also, तो individual cases तो यहाँ पर बहुत ज़्यादा जरूरी नहीं होता है, क्योंकि यहाँ पब्लिक participation है, तो सारे लोगों को बताने के लिए, अगर आप individually सबको notice लिखोगे, तो तो possible नहीं हो पाएगा, right, तो किसी prominent place पर आपने कोई notice चिपका दिया, posters के मार्दियम से आपने बताने की कोशिच की, newspaper में आपने ad डाल दिया, तो यह सारी चीज़ें जो हैं तरीका है, यहाँ पर एक तरीके जो लोगों तक message को convene करने का, कि हम meeting करने लाए है, ठीक है, और individual notice लिखना नहीं वो possible है, नहीं वो necessary है और नहीं वो possible हो पाता है, वह पब्लिक मीटिंग की बात कर रहा हूँ, ठीक है, तब meeting must be lawful, जो meeting है वह बहुत ही कानूनी रूप से सही होना चाहिए, lawful होना चाहिए, it must be held at a lawful place, एक अच्छे कानूनी वातावरन में होना चाहिए, that is a place not prohibited by any law, ऐसा कोई जगा जुसको एक तरीके से मना किया गया है कि यहाँ पे आप meeting नहीं कर सकते हो, वहाँ पे अगर आप meeting करोगे तो वो भी invalid हो जाएगा, तो एक सही जगा पर होना भी बहुत important है, for a lawful purpose, जिसका purpose है, एक lawful है, कानूनी रूप का है, एक लीगल कोई का खलल पैदा नहीं होना चाहिए, तो यह चीज का बात आज इन चीजों का आपको ध्यान रखना है, meeting जो है lawful तभी बनेगी, जब आप इन चीजों का ध्यान रखोगे, आप lawful place पे meeting को कराओगे, एक ऐसा place जो कि एक तरीकी से मना नहीं किया गया है lawful होना चाहिए, किसी public policy के खिलाफ नहीं होना चाहिए, public interest में होना चाहिए, इन चीजों का आपको ध्यान रखना है, अगर आपको अपने meeting को valid बनाना है, चौथा number point है, the meeting must have a quorum prescribed according to its rules and regulations, तो meeting का एक quorum होता है कि यह यह चीज़े हम meeting में करने वाले हैं, तो उस quorum को पूरा करने के लिए, पूरा छोड़ो पहले, बताने के लिए आपको prescribed way में आपको अपने quorum को mention करना होता है, आपने rules and regulations को follow करते हुए, कि यह हमारा quorum जो है होने वाला है, quorum means attendance of a minimum number of authorized persons, quorum का मत सकतर लोग होने चाहिए, meeting को start करने के लिए, यह suppose quorum है, तो अगर सकतर लोग नहीं होंगे, meeting start नहीं होता है, right, so quorum means का मतलब होता है, attendance of a minimum number of authorized persons, minimum जितने सारे लोग है, minimum कितने होने चाहिए, वो quorum आप decide करोगे, ताकि जो business है, वो हो सके, जो meeting है, वो हो सके, so quorum means attendance of minimum number of authorized persons for a valid transactions of businesses, business meeting कर देता है, इसको, where no quorum is prescribed, जहां पर किसी की तरह कोई quorum prescribed नहीं है, pre-assumable, वहां पर assume, पहले से कर लिया जाता है, at least two persons must be present, कि कम से कम यहां पर दो लोग तो पक्के होने चाहिए, ताकि meeting को start करा जा सके, as it is possible, impossible for one person to constitute a meeting, अब वो इसलिए है, क्योंकि एक वैक्त के लिए meeting कर पाना तो possible नहीं है, meeting करने के लिए कम से कम दो लोग चाहिए, जो आपस में मिल करके बातचीत करेंगे, right, तो अगर quorum कोई decide नहीं किया गया है, number of attendance अगर नहीं decide किया गया है, तो उस case में यह assume कर लिया जाता है, कि कम से कम अगर दो लोग भी होंगे, तो meeting जो ह not only be present in the beginning, but must be maintained throughout the period of the meeting, अब ऐसा नहीं कि quorum जो है, सिर्फ जब आपने meeting आपने start करा, तभी आपको पूरा करना है, 70 लोगों से meeting start करना है, meeting start करके 5 लोग चले गया, यह भी नहीं सही होगा, ठीक है, 70 लोगों को, 70 लोगों को ही throughout the meeting भी उनको present वहां पे रहना बहुत important है, ठ meeting start करने से लेकर, meeting end होने तक एक जो quorum है, उसको maintain करके रहना बहुत important है, however, quorum is not necessary for any public meeting, तो public meeting के लिए किसी भी तरह के quorum के आवशक्ता नहीं पड़ती है, यह भी आप अपने ध्याम में रख सकते हैं, यह जो मैंना भी आपको बता ही quorum के जो conditions है, यह जो जो भी चीज़े ह कि सिर्फ और सिर्फ public players के लिए है, जो public meetings होती है, जो private meetings होती है, क्या बोल रहा हूं मैं भी कभी कभी, जो private meetings होती है, उनके लिए public के लिए नहीं, public के लिए किसी भी तरह की quorum के आवशक्ता नहीं पड़ती है, अगला point है, the meeting must be always be presided by, over by a chairman, तो एक chairman जो है, वो meeting को preside the chairman in the case of public meeting is appointed by the conveyors or by those who are present, तो जो chairman होता है, public meeting के case की बात कर रहा हूं, अगर आपका meeting public है, तो उस case में जो chairman होगा, वो कैसे decide होगा, उसको जो है, या फिर तो conveyors decide करेंगे, या फिर वो लोग जो महां पर present होँगे, वो decide करेंगे कि यह हमारा chairman होगा, यह meeting को preside करने वाला है, पुब्लिक मीटिंग के बात कर रहा हूं, प्राइवेट में तो chairman एक तो हो गाई, है न, प्राइवेट में chairman होते हैं, लेकिन पुब्लिक में chairman चुकी नहीं होते हैं, तो यहा फिर जो भी convenors होगे, वो decide करेंगे कि यह हमारा chairman होगा, यह पर प्रिसाइड करेंगे, या फिर presiding officer होगे, preside करेंगे, so in the case of registered bodies, registered bodies के case में, the chairman is appointed according to their respective rules and regulations, तो ऐसे जो भी, you know, organizations है, ऐसे जो भी bodies है, registered bodies है, तो उन सारे cases में, जो chairman होगा, उसको appoint किया जाता है, by following the respective rules and regulations, rules and regulations को follow करके, उन, you know, chairmen की तुरिके सा appoint करा जाता है, छटा नमबर पॉइंट है, proceedings of the meeting must be regulated according to the law, governing the particular meeting, जो भी proceedings होगी meeting की, particularly उस चीज़ को, meeting को जो है, जो भी government की जो law है, उसके according वो meeting होने चलिए, तो meeting को जो regulate करने का काम जो होगा, वो जो एक law केता है, तो वो काम करेंगा, जो की एक तरीके से, you know, एक guidance force के तरूप में, जो है, वो law काम चाता है, जिसके जरी है meeting की proceedings जो होती है, तो चटे नमबर पॉइंट में ही बात बूलीगी है, कि proceedings of the meeting must be regulated according to the law, ठीक है, governing the particular meeting, जो भी चीज़े होगा, जो law governing body होगी, वो एक तरीके से proceedings की तरीके से manage करेगी, और उसके according जो है, उसको regulate करने की कोशिच की जाएगी, proper record of the proceedings at the meeting must be kept, meeting में जो भ भी आपको ध्यान रखनी है, तो एक वारिट मेटिंग के लिए, जो भी meetings में हो रही है, उन सारी चीज़ों को एक तरीके से record करना बहुत important होता है, the minutes of the proceeding should be duly written, जो भी minutes होगे, मतब जो एजंडा होगा एक तरीके से, उनको एक तरीके से लिखा हुआ होना चाहिए, signed होना चाहिए, confirmed होना चाहिए, in accordance with the established provisions, confirmed होना चाहिए, जो भी established provisions है, उसके according, वो चाहिए, सारी चीज़े से confirmed होगी, duly written होगी, जो भी members present होगे, उनका वहाँ पर sign भी रहेगा, तो एक proper record यहाँ पर रखने की बात की जारी है, जो भी meeting की profiting होग, so these are the seven requisits of a valid meeting, एक valid meeting को और वाल आया, तो प्लीज लाइक, कमेंट और शेयर करें, मिलते हैं ले वीडियो में अपना ख्याल रखें, बाबाई, थैंक यू